दोस्तों, अगर आपने अपना नया आधार कार्ड बनवाया है और आप उसे ऑनलाइन डाउनलोड करना चाहते हैं यूआईडीएआई की साइट से, या फिर आपने कुछ अपने पुराने आधार कार्ड में कुछ चेंजेस या अपडेट करवाए हैं, तो वो हमारा जो अपडेटेड हुआ हुआ आधार कार्ड है उसे हम ऑनलाइन यूआईडीएआई की साइट से कैसे डाउनलोड करेंगे, या फिर हमारा कोई एग्जिस्टिंग आधार कार्ड था वो गुम गया है, फट गया है या डैमेज हो गया है, तो उसे हम कैसे ऑनलाइन यूआईडीएआई की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे, उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में पूरा का पूरा डिटेल से बताने वाला हूं। अपने नए और updated Aadhar card को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हम अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में जो वेब ब्राउज़र होता है, जैसे कि गूगल क्रोम या फिर मोजिला फायरफॉक्स, उसे ओपन कर लेंगे। और वेब ब्राउज़र के ओपन हो जाने के बाद हमने जो वेब ब्राउज़र है उसमें टाइप करना है यूआईडीएआई। उसे टाइप करने के बाद हम एंटर करेंगे, सर्च करेंगे तो सबसे पहले जो साइट आएगी यूआईडीएआई की ऑफिशियल वेबसाइट, उसे हमने ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हमारे सामने यूआईडीएआई के लिंक पर क्लिक करने के बाद आधार कार्ड की जो यूआईडीएआई की ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो गई है। तो जैसे कि आप देखेंगे गेट आधार, इसके अंदर जो ऑप्शन आता है डाउनलोड आधार, इस वाले ऑप्शन को हमने सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे डाउनलोड आधार का ऑप्शन ओपन हो जाएगा और यहाँ पे हमें तीन जो ऑप्शन मिलते हैं आधार कार्ड को डाउनलोड करने के। सबसे पहले आधार नंबर के थ्रू, और दूसरा जो होता है एनरोलमेंट आईडी, और तीसरा होता है वर्चुअल आईडी। तो यहाँ पर आप ये जो तीनों ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से एक ऑप्शन से आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी जो हम कर रहे हैं आधार कार्ड को डाउनलोड, वो आधार नंबर के थ्रू कर रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अपना आधार नंबर डालेंगे जिसे हम डाउनलोड करवाना चाहते हैं। आधार कार्ड का नंबर टाइप करने के बाद नीचे जो ऑप्शन आता है चेक बॉक्स के साथ I want a mask Aadhaar, तो मोस्टली जो लोग हैं क्या गलती करते हैं, इस वाले चेक बॉक्स में क्लिक कर देते हैं I want a mask Aadhaar. तो इससे होता क्या है कि जो आधार कार्ड होता है वो मास्किंग वाला डाउनलोड होता है, जिसमें कि हमारे आधार कार्ड के जो सारे नंबर होते हैं वो क्रॉस से मास्क किए होते हैं और लास्ट के फोर डिजिट ही खाली शो करता है। तो कभी भी हमें ये गलती नहीं करनी है, आई I want a mask वाले ऑप्शन में हमें कभी चेक नहीं करना है। उसके बाद जो नीचे ऑप्शन आता है कैप्चा वेरिफिकेशन, तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे जो कैप्चर कोड दिया हुआ है वो हमें एज it is डालना है। जो कैप में है कैप में, जो न्यूमेरिक में है न्यूमेरिक में, जो स्मॉल लेटर में स्मॉल लेटर में, उसे डालने के बाद यहाँ पे नीचे जो सेंड ओटीपी वाला ऑप्शन आता है उस पर हमें क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। अब आपका जो मोबाइल नंबर आधार कार्ड में अपडेट रहेगा या रजिस्टर्ड होगा वो उस वाले नंबर पर एक ओटीपी भेजेगा। उस ओटीपी को हमें यहाँ टाइप कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ये जो ओटीपी है मेरे मोबाइल पे आ गया है। मैंने यहाँ पे एंटर ओटीपी वाले ऑप्शन पे अपना ओटीपी यहाँ पे दर्ज कर दिया है। उसके बाद टेक है क्विक सर्वे, तो यहाँ पे कुछ सर्वे है दो पॉइंट का, उसे हमने पढ़कर टिक कर देना है। तो सबसे पहले पहले वाले ऑप्शन पे मैंने येस पे और दूसरे वाले पे मैंने यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पे सर्कल पे टिक कर दिया है। अब इसके बाद जो नीचे वेरीफाई एंड डाउनलोड वाला टैब आता है उस टैब को हमें क्लिक करना है। तो इस टैब पे वेरीफाई एंड डाउनलोड वाले पे क्लिक करते ही हमारा जो आधार कार्ड है अपडेटेड वाला वो डाउनलोड हो जाएगा। जैसे कि फ्रेंड्स आप स्क्रीन पे देख रहे हैं बॉटम लेफ्ट हैंड साइड पे हमारा आधार कार्ड अपडेटेड वाला डाउनलोड हो गया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ये आधार कार्ड है जो डाउनलोड होता है ये पीडीएफ फॉर्मेट में होता है और ये जो पीडीएफ फाइल होती है ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड होती है। अब यहाँ पे होता ये कि जो आधार कार्ड है हर कोई डाउनलोड तो कर लेता है बट उसे ओपन नहीं कर पाता, क्योंकि कई बंदों को उसको यही नहीं पता होता कि इसमें पासवर्ड हमें डालना क्या है। तो आधार कार्ड की फ़ाइल को ओपन करने के लिए जो पासवर्ड होता है वो हमारे नाम के जो फर्स्ट फोर करेक्टर होते हैं कैप में डालना होता है, और जो डेट ऑफ बर्थ हमारी होती है उसका जो डेट ऑफ ईयर है वो डालना है। जैसे कि मेरा नाम राहुल है और मेरी डेट ऑफ बर्थ नाइनटीन नाइन्टी है। तो यहाँ पर जैसे कि मेरी जो आधार कार्ड की फ़ाइल डाउनलोड हुई है उसे ओपन करने के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पे जो मेरा नाम है उसके फोर करेक्टर कैप में डालूंगा, जैसे आर ए एच यू मैं कैप में डालूंगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ का ईयर नाइनटीन नाइन्टी यहाँ पे टाइप करूँगा और टाइप करने के बाद यहाँ पे सबमिट करूँगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मेरा आधार कार्ड जो है ओपन हो गया है। तो इस तरीके से हम ऑनलाइन यू आई डी ए आई की साइट पर अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। I hope कि फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने इस ज़रूर से कुछ ना कुछ सीखा होगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के यहाँ शेयर कीजिएगा। और अगर आपका कोई भी डाउट या क्वेश्चन है आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम आपको मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार एंड टेक केयर।